शिक्षा कैसा दे रहे हैं बच्चों को, इसकी जांच जरूर होनी चाहिए। और जो सक्षम है, जो कि बीपीएससी का एग्जाम दे सकते हैं, जो नए लोग आए हैं, जो बहाली है उसमें जरूर दें। और जो बहाली हो निश्चित तौर पर बीपीएससी से एग्जाम के माध्यम से जो पास करे उसी को बहाली होनी चाहिए। ये बिहार में शिक्षा की स्थिति गिर गया। अभी के के पाठक ने स्कूलों में जब जांच करवाया तो आप देखे होंगे कितने बच्चे का नामांकन है, स्कूल नहीं आ रहा है, कैसे बच्चे को शिक्षित करना है। और अगर बीपीएससी का एग्जाम देके पास कर गया तो और भी अच्छे अच्छे शिक्षा देंगे तो बिहार का नाम और देश का नाम आगे रोशन बढ़ेगा।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव सिटी देख रहे हैं। देखिए, शिक्षकों को लेकर अब कांग्रेस के विधायक हैं वो बड़ा बयान दे रहे हैं। देखिए, जिस तरीके से तमाम जो शिक्षक हैं वो राज्यकर्मी के लिए दर्जे की मांग कर रहे हैं, पर जिस तरीके से सरकार का नियमावली है उसमें शिक्षकों को इम्तिहान देना होगा, परीक्षा देना होगा। पर कांग्रेस के विधायक भी अब सरकार के समर्थन में खड़े हो गए हैं और कह रहे हैं कि परीक्षा देने में क्या हर्ज है, क्या कुछ करें कांग्रेस के विधायक अजीत शर्मा। ठीक देखिए आप इस वीडियो में।
ठीक है, ये सरकार का निर्णय है। अब मान लीजिए जो पुराने शिक्षक पंद्रह बीस साल से पढ़ा रहे हैं तो उनको देने की शायद जरूरत नहीं। मेरा ये अपनी सोच है, ऐसे सरकार का निर्णय जो होगा वही होगा। लेकिन जो शिक्षक का अगर कम दिन हुआ है, अगर उनको ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे मान लीजिए कि माध्यमिक स्कूल में पढ़ाते हैं, अब बीपीएससी का एग्ज़ाम बैठने जाएंगे तो तो पास करेंगे नहीं, फिर उनकी नौकरी चली जाएगी निश्चित तौर पर। लेकिन वो शिक्षा कैसा दे रहे हैं बच्चों को, इसकी जांच जरूर होनी चाहिए। और जो सक्षम है, जो कि बीपीएससी का एग्ज़ाम दे सकते हैं, जो नए लोग आए हैं, जो बहाली है उसमें जरूर दें। और जो बहाली हो निश्चित तौर पर बीपीएससी से एग्ज़ाम के माध्यम से जो पास करे उसी को बहाली होनी चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए।
टेस्ट होते रहना चाहिए।
देखिए आप क्या पढ़ा रहे हो, क्योंकि देखिए बिहार में शिक्षा की स्थिति गिर गया। अभी के के पाठक ने स्कूलों में जब जांच करवाया तो आप देखे होंगे कितने बच्चे का नामांकन है, स्कूल नहीं आ रहा है। और उसके नाम पर मिड डे मील का पैसा और भी जितनी योजना का पैसा आ रहा है वो तो लूट हो रहा है। निश्चित तौर पर शिक्षा विभाग ने अभी सही ढंग काम किया है। और भी बहुत घोटाला है। शिक्षा, शिक्षा पदाधिकारी लोग क्या काम कर रहे हैं, आखिर क्यों नहीं देख रहे थे कि गलत नामांकन हो रहा है, वो आप बच्चे स्कूल नहीं आ रहे हैं, उसके नाम पर आप मिड डे मील में पैसा ले रहे हैं। तो ये सब धांधली थी। इसलिए जो भी हो रहा है, अगर ट्रेनिंग देने की बात है, ट्रेनिंग लेने में हर्ज नहीं है, ट्रेनिंग शिक्षक को लेना चाहिए, कैसे बच्चे को शिक्षित करना है। और अगर बीपीएससी का एग्जाम देके पास कर गया तो और भी अच्छे अच्छे शिक्षा देंगे तो बिहार का नाम और देश का नाम आगे रोशन बढ़ेगा। इसलिए ये कोई दिक्कत नहीं है, जो उसके सक्षम देंगे। और जो पुराने हैं उसको जरूर जांच करिए कि कैसा शिक्षा देते हैं। अगर शिक्षा दे पाते हैं तो वो ठीक है, नहीं दे पाते तो उनको हटाइए।
आप ये बताइए, किस पर्व में हिंदू के सब पूरे सरकार का सारा कार्यालय, सारा बैंक बंद रहता है? कौन मुसलमान का ऐसा पर्व है जो ईद है, वही लंबा होता है, बाद बाकी तो ईद का जो रमज़ान का महीना है वही सबसे लंबा और सब छोटा छोटा दो तीन दिन का होता है। ऐसा कौन है जो कि सब कार्यालय बंद रहता है, स्कूल बंद होता है? ये तो बिल्कुल गलत है। और जब हम हम भी हिंदू हैं, हम सप्तमी, अष्टमी, नवमी या दसवीं, निश्चित तौर पर विजयदशमी को तो खुशी मनाते हैं जीत की, इस पर हम लोग बिजी रहते हैं। लेकिन अब ट्रेनिंग अगर एक पूजा से छः पूजा तक दिया जा रहा है तो हर्ज क्या है इसमें? मैं अगर शिक्षक होता तो मैं तो खुश होता कि हम शिक्षा शिक्षक ट्रेनिंग लेके, हम जितना ट्रेनिंग लेंगे उतना ही हम आगे बच्चों को अच्छी शिक्षा दे पाएंगे। और वो शिक्षा जब देंगे तो बच्चे अपने परिवार का नाम, बिहार का नाम और देश का नाम रोशन करेंगे। इसलिए इसमें कोई हर्ज नहीं है। कोई कार्यालय बंद बिहार में नहीं रहता है, अगर शिक्षक को ट्रेनिंग दी जाती है इसमें कोई हर्ज नहीं है।
अजित शर्मा भी अपने क्षेत्र के विद्यालय में जाते हैं, बच्चों से मिलते हैं, क्या लगता है उन लोगों को जो पढ़ाई है वो प्रॉपर हो रहा है?
नहीं, पढ़ाई में सुधार होनी चाहिए। मैं इसमें चाहता हूं कि अभी भी जो बहुत सारे शिक्षक ऐसे हैं, अब तो खैर समय पर आने लगे हैं, लेकिन शिक्षा में सुधार आवश्यक है, क्योंकि बिना शिक्षा के बिहार आगे नहीं बढ़ सकता, उस बच्चे का परिवार आगे नहीं बढ़ सकता, उसको आगे रोजगार अच्छा नहीं मिल सकता है। इसलिए निश्चित तौर पर शिक्षा में कड़ेती होनी चाहिए और अच्छे शिक्षक बहाल होने चाहिए जो कि शिक्षक बच्चे को शिक्षित करके आगे बढ़ा सके।
तो अभी आप कांग्रेस के विधायक अजीत शर्मा को सुन रहे थे, तमाम मुद्दे को लेकर क्या कुछ बयान दिया उन्होंने आपने सुना है। उतना ही नहीं, जिस तरीके से दुर्गा पूजा में शिक्षकों को ट्रेनिंग के लिए लगाया गया, इस पे भी सियासत तेज है, इस पे भी अपनी बातों को रखे थे अजीत शर्मा, आपने सुना है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे Live Cities के साथ। धन्यवाद।